देश में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। वैज्ञानिक इसकी दवा बनाने में जुटे हुए हैं। सरकार और प्रशासन भी दिन रात नागरिकों की सुरक्षा के लिए जतन में लगी हुई है और ये सोच रही है कि कोरोना वायरस से नागरिकों को कैसे बचाया जाए। कोरोना से बचने के अब तक दो ही तरीके सामने आए हैं, एक तो सफाई और दूसरा सोशल डिस्टेंसिंग। अभी तक इन दो नियमों के साथ सरकार नागरिकों से लगातार कोरोना से बचने की अपील कर रही है। वहीं देश में अनलॉक 1.0 चल रहा है, जिसमें परिवहन सेवाएं जिनमें कैब और ऑटो शामिल है, उन्हें चलाने की परमिशन दे दी गई है। लेकिन नागरिकों के लिए शुरू की गई ये सुविधा उनके लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकती है, क्योंकि अगर गलती से किसी कैब या ऑटो में कोई कोरोना वायरस का मरीज बैठ गया और बाकी दूसरे भी उसी में बैठ गए तो संक्रमण फैल सकता है। और इसी से बचने के लिए एक ऑटो ड्राइवर ने गजब का तरीका निकाला है और ड्राइवर का वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों वायरल हो रहा है और सभी ड्राइवर की तारीफ करते नजर आ रहे हैं। सोशल मीडिया पर जो वीडियो वायरल हुआ है उसमें Autowale ने कोरोना से बचने के लिए अपने ऑटो में वॉश बेसिन लगा रखा है और इस वॉश बेसिन में हैंड वॉश रख रखा है और ऑटो में पानी की बोतल फिट की गई है ताकि ऑटो में बैठने और उससे उतरने वाले यात्री इसका इस्तेमाल करें और खुद की संक्रमण से रक्षा कर सकें। इस वीडियो को Autowala नाम के एक Twitter पेज ने शेयर किया है। वीडियो में दिखाई दे रहा है कि ऑटो में आर्टिफिशियल घास लगी हुई है, गमले लगे हैं और यात्रियों की सुरक्षा के लिए पिछली सीट पर वॉश बेसिन लगा हुआ है और एक पानी की बोतल फिट की हुई है। ऑटो काफ़ी साफ सुथरा नजर आ रहा है और इसकी साफ सफाई देखकर हर कोई सुरक्षित माहौल में जाना पसंद करेगा। इस वीडियो को शेयर करते हुए जो कैप्शन लिखा गया है वो भी कमाल का है। कैप्शन में लिखा गया है कि कोरोना वायरस का बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेने का। आपको बता दें कि इस वीडियो को 15 जून को सोशल मीडिया पर शेयर किया गया है और इस वीडियो को अब तक साढ़े छः हज़ार से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। इस वीडियो को कई लाइक भी मिले हैं और इसे कई बार रीट्वीट भी किया जा चुका है। वीडियो को लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और ऑटो ड्राइवर की तारीफ करते दिखाई दे रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.